नमस्कार, मैं डॉक्टर अंजली शर्मा, असिस्टेंट प्रोफेसर, MS कॉलेज बिकानेर आज की क्लास में हम मैथर्स ओफ रिमुवल ओफ डिफरेंट टाइपस ओफ स्टेंज का अध्यन करेंगे अर्थात, विभिन प्रकार के दाग धब्बे छुडाने की विधियों के बारे में जानेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं वनस्पतिस दाग जैसे चाय, कॉफी या कोको कि अगर स्टेंज किसी वस्र पर लग जाते हैं तो उन्हें किस प्रकार से हटाया जाए इसके लिए आफशक सामगरी है उबलता पानी, ग्लेसरीन, बॉरेक्स, हाइडोजन पर ओकसाइट, सोडियम पर बॉरेट दाग की स्थिती, यदि ताजा दाग है और वह सूती एवं लिनन के वस्तरों पर लगा है तो उसे हटाने के लिए गरम जल की धार बनाकर दाग पर डालेंगे तथा दूसरी विधी में नीमू नमक लगाकर गरम जल से धोएंगे यदि दाग सूखा है तथा वस्तर रंगीन है तो ग्लेसरीन के तनु घोल का प्रियोग करना चाहिए या बॉरक्स के तनु घोल का प्रियोग करें उनी एवं रेश्मी वस्तरों पर यदि चाय और कॉफी का दाग लगता है तो रंगीन सूती वस्तर के समान ही इसको हटाया जाता है और यदि सूखा दाग है तो ग्लीसरीन या बॉरक्स के तनू घोल से दाग को हलके हातों से रगड़ कर चुराया जाता है यदि फैब्रिक क्रतिम एव मिलावटी वस्र हैं तो उसे हटाने के लिए ताजे दाग को सोडियम पर्बोरेट का उपयोग किया जाता है तथा सूखा दाग है रंगीन वस्र पर यदि तो उसको ग्लीसरीन या बॉरक्स के तनू घोल से दाग को हलके हातों से रगड़ कर चुराया जाता है दूसरे दाग की बात करते हैं हल्दी का दाग इसके लिए आशक सामगरी जो उपयोग में हमें लानी है वो है साबुन, पानी, सूर्य का प्रकाश, पॉटेशियम पर्मेगनेट, सोडियम बाइसलफेट, सोडियम पर्बोरेट, तथा ग्लीसरीन यदि दाग ताजा है और वो सफेद या रंगीन वस्तर पर लगा है तो उसे साबुन पानी से धोएं दाग लाल पड़ जाएगा इसे धूप में सुखाएं तो रंग उड़ जाएगा यदि दाग सुखा है तो उसे ग्लीसरीन या बॉरक्स के तनु गोल से दाग को छुड़ाना चाहिए ये तो विधी थी सूती एवं लिनिन के वस्तरों पर से दाग को हटाने के लिए यदि दाग उनी एवं रेशमी वस्त्रों पर लगता है और दाग ताजा है तो उसे सूती वस्त्र के समान ही हटाया जाता है और उनी एवम रेश्मी वस्त्रों पर लगा दाग यदि सूखा दाग है हल्दी का तो उसे हटाने के लिए बॉरक्स के तनु गोल से धोने के बाद हाइडोजन पर उक्साइड का उप्योग हमें करना चाहिए क्रतिम एवम मिलावटी वस्त्रों पर यदि हल्दी का ताजा दाग लगा है तो उसे सूती वस्त्र के समान ही हटाया जाता है और यदि क्रतीम एवं मिलावटी वस्त्रों पर सूखा दाग लगा है हल्दी का तो उसे हटाने के लिए सोडियम परवुरिट का उप्योग किया जाता है अब हम बात करते हैं प्राणिस दाग जैसे दूद अंडा रखत यदि किसी वस्त्र पर लग जाता है तो उसे हटाने के लिए हमें आवशक सामगरी चाहिए नमक, साबुन, स्टार्च तथा ब्रश यदि सूती एवं मिलिनिन के वस्त्रों पर ताजा दाग लगा है तो इसे हटाने के लिए दाग को ठंडे पानी से दोना चाहिए नमक से रगड कर दाग को छुड़ाया जाए और यदि सूती एवं मिलिनिन के वस्त्रों पर रक्त, अंडा या दूद का सूखा दाग लगा है तो ठंडे चल एवं मिलिनिनिन के लिए दाग को ठुड़ा है बाद में गरम पानी एवं साबुन से उसे धोडाले उनी एवं रेश्मी वस्त्रों पर प्रानिस दाग लगने पर यदि दाग ताजा है तो उसे सूती वस्त्र के समानी हटाया जाए और यदि दाग सूखा है तो सूखे दाग पर स्टार्च का पेस्ट लगा कर आदा गंटा तक सूखने दे सूख जाने पर स्टार्च को खुरच कर हटा दें तथा शेश स्टार्च को ब्रश से जहाड दें क्रतिम एवं मिलावटी वस्तरों पर यदि प्रानिस दाग लगा है और दाग ताजा है तो उसे सूती वस्तर के समान ही हटाया जाए और यदि दाग सूखा है तो उसे उनी एवं मिलावटी वस्तर के समान हटाया जाए अब हम बात करते हैं कड़ी सबजी के रस के दाग की इसके लिए आवशक सामगरी है साबून, गरम पानी, अमोनिया, पोटेशियम, परमेगनेट, जैवल वाटर तथा सोडियम, बायसलफिट यदि सूती एवं मिलिनन के वस्तरों पर दाग लग जाता है सबजी या कड़ी का और दाग ताजा है तो उसे हटाने के लिए साबून पानी से दाग छुडा कर तेज धूट में सुखाए और यदि दाग सूखा है और सफेज वस्तर पर लग जाता है तो दाग को जैवलीन जल से साफ करें एक परसेंट के एमनोफोर के गोल का प्रियोग करें तब पश्चाथ एट परसेंट सोडियम बायसलफाइट से दाग को हटाएं यदि उनी एम रेशमी वस्तरों पर दाग लगा है और दाग ताजा है तो सूती वस्तर के समानी उसे हटाया जाए और यदि साबुन से ये दाग सूखा दाग है तो साबुन से दाग छुडाएं एक बार अमोनिया के गोल में दाग को डुबो कर दूसरी बार केमनोफोर के गोल में डुबो कर दाग को छुडाया जाए करती में मिलावटी वस्तरों पर यदि दाग लग गया है तो उसे हटाने के लिए और सूखा दाग है तो उसे हटाने के लिए साबुन पानी से दाग को हटाया जाए तथा सोडें परबोरेड से दाग को छुड़ाया जाए अब हम चिकनाई उक्त दाग दबों की बात करते हैं जैसे मक्खन, घी, तेल, इत्यादी इसके लिए आवशक सामगरी है सोडा, साबुन, गरम पानी, आवशोशक पदार्थ जैसे चोकर, बेसन, मुल्तानी, मिट्टी, आदी की यदि दाग ताजा है और दाग रंगीन एवम सफेद वस्तरों पर लगा है और सूती आवशोशक पदार्थ लगा कर चक्रा कारगती से बाहर से भीतर की और दाग की आपर नीचे और रगड़ें तथा आदे घंटे तक आवशोशक पदार्थ लगे ही छोड़ दें, बाद में व्रशक से जाड़ दें उनी एवम रेश्मी वस्तरों पर यदि दाग लगता है चिकनाई उक्त कोई दाग और दाग ताजा है तो गुलनशील साबुन पानी से दाग को छोड़ाएं तता सूती यदि दाग सूखा है तो उसे सूती वस्तर के समान ही हटाएं अब हम बात करते हैं नीली शाही का दाग इसके लिए आफशक सामगरी है नमक, नेम्बू, दही, चाज, कच्चा दूद, साबुन तथा पानी यदि सूती एम लेनिन के वस्तरों पर ताजा दाग लगा है तो नीली शाही के दाग को हटाने के लिए शाही को वस्तर पर आवशोशित नहीं होने दें शाही गिरते ही इसे जटका कर गिरा दें शेश शाही को ब्लोटिंग पेपर का उप्योग करके सोंख लें या दाग इसके वस्तर दाग को नमक, नेम्बू से रगड़ साब करें कच्चा दूद दही अतवा चास से दाग को धूए दूख में सुखाएं शाही हटाने वाले पदार्थ का प्रियोग करें साबुन से दाग को धूएं, कच्चा दूद या दही से छुड़ाएं और यदि दाग सूखा दाग है, तो उसे साबुन से धूएं कच्चे दूद या दही से उसे चुड़ा सकते है उनी एउं रेश्मी वस्त्रों पर यदि दाग लग जाता है और दाग सूखा है तो उसे सूती वस्त्र के समान ही हटाएं और यदि दाग सूख जाता है तो उसे भी सूती वस्त्र के समान ही हटाया जाता है कृतीमm इलावटी वस्तुरों पर लगा दाग यदि ताजा है तो उसे भी सूती वस्तुर के समान ही हटाया जाता है और यदि दाग सुखा है तो भी उससी सूती वस्तुर के समान ही हटाया Next है लाज शही के दाग इसके लिए आफशक सामगरी है साबून, पानी, बॉरेक्स, नमक, तनू सल्फिरिक अम्र आदी यदि दाग ताजा है और सूती एम लिनन वस्तरों पर लगा है तो साबून पानी से साफ करें, बॉरेक्स के तनू गोल का उप्योग करें यदि दाग सूख जाता है तो उसे ब्लीचिंग पाउडर के तनू गोल से धोएं अंडे में एक दो बुन सल्फिरिक अम्र मिलाकर इस मिश्रन को दाग पर लगाकर रगणे अंत में नमक से दोकर अंडे का दाग हटा ले उनी एवम रेश्मी वस्त्रों पर यदि दाग ताजा है तो सूती वस्त्र के समानी इसे हटाये जाए और यदि दाग सूख है तो सूती वस्त्र के समानी इसे हटाये जाए क्रतीम एवम इलावटी वस्त्र सूती वस्त्र के समान ही ताजे दाग को हटाये जाए और दाग सूख जाता है तो भी सूती वस्त्र के समानी से हटाये जाए नेक्स्ट है आयोडी इसके लिए आवशक सामगरी है स्टार्ज, सोडियम, हाइको सलफेट, अमोनिया तथा ब्लीचिंग पाउडर यदि दाग ताजा है और सूती एयों लिरन के वस्त्रों पर लगा है तो उसे दाग को हटाने के लिए दाग पर स्टार्ज का पेस्ट लगा कर आदा घंटे तक सूखने दे बाद में ब्रश से जाड़ दें केतली की टॉंटी से निकुलती गरम जल की भाब पर दाग रखें और दाग हट जाएगा यदि दाग सूखा है तो दाग को सोडियम हाइपोसलफेड से धोएं अमोनिया या ब्लीचिंग पाउडर से रगड़ कर फिठंडे जल से दो डालें दाग हट जाएगा उनी एम रेश्मी वस्त्रों पर लगे दाग को हटाने के लिए यदि दाग ताजा है तो सूती वस्त्र के समानी से हटाएं और यदि दाग सूखा है तो भी सूती वस्त्रों के समानी विधी का अप्योग करें क्रतिम एम मिलावटी वस्त्रों पर से दाग को हटाने के लिए सूखे और गरम दाग दोनों को हटाने के लिए सूती वस्त्र के समानी विदी का उप्योग करें नेक्स्ट है जंग जंग के दाग को हटाने के लिए जो आफशक सामगरी है वो है साबुन, उबलता पानी, नीम्बू, दही, कैरोसिन तेल, ओक्जैलिक अम्ल, जैवल वाटर तथा बॉरेक्स यदि दाग ताजा है तो दाग को हटाने के लिए और दाग यदि सूती वस्तरों अत्वालिन के वस्तरों पर लगा है तो उसे हटाने के लिए दाग पर दही या नीम्बू का रस लगा कर गर्म जल की धार से धुएं, मिट्टी के तेल से दाग को छुड़ाएं, फिर साबुन से धुएं, बॉरेक्स तथा अक्जैलिक अम्ल से बारी-बारी से धुएं और सुखे दाग को अटाने के लिए जैवल वाटर से दाग को रगर कर छुड़ाएं उनी एवं रेश्मी वस्तरों पर से दाग को अटाने के लिए सूती वस्तर के समानी विदी का अप्योग करें तता सूखे दाग को उटाने के लिए भी सूती वस्त्र के समान विदी का उप्यूग करें क्रतीम एवं मिश्रित मिलावटी वस्त्रों पर से भी दाग को उटाने के लिए सूखे एम ताजे दाग दोनों को उटाने के लिए सूती वस्त्रों के समानी विदी का अप्योग करें नेक्स्ट जो इस्टेन है वो है मार्किंग इंक का इसके लिए आफ्षक सामगरी है आयोडिन, सोडियम, थायोसलफेट सूती एम लिनिन के वस्त्रों पर से ताजे दाग को हटाने के लिए आयोडिन के तनुगोल से दोकर सोडियम, थायोसलफेट के तनुगोल से धोने तथा सुखे दाग को भी इसी प्रकार से अटाया जाता है इसी करम को तब तक दोराते रहें जब तक की पूरा दाग नहीं हट जाए उनी एवं टेशमी वस्त्रों पर से दाग को उटाने के लिए सूती वस्त्र के समानी विधी का उप्योग करें क्रती में मिश्रित वस्त्रों पर से भी दाग को अटाने के लिए सूती वस्त्र के समानी मिदी का उपयोग किया जाता है नेक्स्ट है पान का दाग इसके लिए आशक सामगरी है निम्बू, कच्चा दूद, खाने वाला गीला चुना, अमोनिया, पोटेशियम पर मेगनेट, ब्लीचिंग पाउडर यदि दाग ताजा है और सूती तला लिनिन के वस्त्रों पर लगा है, तो दाग पर खाने वाला गीला चुना लगा कर भी 25-30 मिनट तक छोड़ दें, सूख जाने पर पानी से रगड़ कर उसे साफ कर दें और यदि दाग सूखा है तो ब्लीचिंग पाउडर के तनू गोल से दाग को रगर कर चुनाएं, दाग को एक बार अमोनिया के गोल में डुबाएं, दूसरी बार पोटेशियम पर मेगनेट के गोल में डुबाएं, तथा दाग चुडाएं, दाग चूटने तक इसी क्रम क बार बार दोराते रहें, उनी एवं प्रेश्मी वस्त्रों पर यदि ये दाग लग जाता है पान का, तो उसे हटाने के लिए खाने के चूने से दाग साफ करें, ताजे दाग को हटाने के लिए विदी है, परन्तु इसे केवल वस्त्र पर 3-4 मिनट तक ही रखें, यदि द दाग सूख जाता है, तो उसको खाने के लिए सूथी वस्त्र के समान ही विदी का उप्योग करें, अब हम बात करते हैं, कृतिम एवं मिलावती वस्त्रों की, यदि उन पर पान का दाग लग जाता है तो सूखे एवं ताजे दाग, दोनों को लिए हटाने के लिए सूथी वस्तर के समान ही विधी का उप्योग करें नेक्स्ट हम बात करते हैं फल एवम शहद के दाग इसको हटाने के लिए जो आफशक सामगरी है वो है मैदा, आटा, बॉरेक्स, नमक, उबलता पानी, जैवल वाटर, सोड एम परबुरेट, हाइडरोजन परोकसाइड तथा एसिटिक अम्र यदि सूती एवम लिने के वस्तरों पर ताजा दाग लगा है तो दाग पर आटा या मैदा के पेश लगा कर 20-30 मिनट तक सूखने दे, बाद में ब्रस से जाड़ कर साफ कर दे तता खौलते पानी से दाग को दो डाले रंगीन बस्तरों पर यदि दाग ही लगा है तो उसे गर्म जल में बॉरेक्स के तनु गोल को बनाएं वे दाग छुड़ाएं गर्म जल आउन नमक से रगड़ कर दाग को छुड़ाए जाए यदि दाग सुका है तो दाग पर बॉरेक्स डाल कर खोलते जल की धार बांद कर दाग को छुड़ाएं और यदि रंगीन है तो तनु पोटेशन पर मैगनेट के गोल से दोएं एक भाग हाइडोजन परॉकसाइड तता एक भाग एसिटिक अमल को दो भाग जल में गोल कर इस मिश्यन शे दाग को छुड़ाएं उनी एवं रेश्मी वस्त्रों पर यदि पल और शेहत का दाग लग जाता है और दाग ताजा है तो इसको हटाने के लिए रंगीन सूती वस्त्र के समानी विधी को अपनाए और यदि दाग सूखा है तो भी उसको रंगीन सूती वस्त्र के समानी विधी को अपनाया जाए यदि दाग क्रतीम एवं मिश्चित वस्त्रों पर लगता है तो ताजे और सुखे दाग दोनों को हटाने के लिए रंगीन सुती वस्त्र के समानी विदी को उपयोग में लाया जाए थैंक्स